नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है सपा प्रमुक और उत्तरपदेश के पूरु मुख्यमंतरी अखलेस यादों के उकसाओं पे मुरादाबाद ने हुई पत्रकारों की पिटाई मामले ने तूल पकड़ लिया है और अब उस मामले में पत्रकारों ने अखलेस यादों के खिलाफ दर्ज करा दी है और जो एफाई आर हुई है वो आईपीसी की धारा 147, 342 और 323 के तहद यानि की राइटिंग यानि की बलवा और उसके बाद रॉंगफुल कंफाइनमेंट यानि की रोक लेना और मार पीट ये मामला दर्ज हुआ है उधर से समाजवादी पार्टी के जो जिला दहक्ष हैं उन्होंने भी कुछ पत्रकारों के खिलाफ दर्ज कराई है लेकिन सबसे जो खास बात है वो ये कि सब कुछ अखलेस यादों के उकसावे पर हुआ जिस तरीके से प्रेस कॉनफेंस हुई एक होटल में प्रेस कॉनफेंस थी प्रेस कॉनफेंस के बाद लॉबी में पत्रकार खड़े थे उसी दवरान अखलेस यादव आए तो कुछ नीजी सवाल उन्होंने पूछ लिये थे जिसको ले करके अखलेस यादव भड़क गए और वो ना सिर्फ भड़के बलकि उन्होंने कुछ ऐसी सब्दों का इस्तिमाल किया जिसकी वज़े से सुरक्षा करने जो उनके थे और जो कारिकरता थे वो पत्रकारों पे तूट पड़े नतिजा यह हुआ कि कई पत्रकार जो है जमीन पे गिरे हुए दिखे और कारिकरता उ आ रही है कि अब FIR लॉज हो गई है FIR लॉज होने के बाद BJP के नेताओं की पहले भी प्रतक्रिया आई थी और अब भी प्रतक्रिया आई है कि यह क्या हो रहा है आपको बता दे कि प्रकाश जावडेकर ने उस वीडियो को ट्वीट किया था और सवाल उठाए थे ठीक इ इसी तरीके से समाजवादी पार्टी की तरफ से भी प्रतक्रिया आई थी लेकिन एक बात सोचिए कौन सही है कौन गलत है राजनिती के दलों का काम है राजनित करना एक दूसरे प्यारोप प्रत्यारोप लगाना लेकिन जो समाजवादी पार्टी लोगतंत्र का पहरुआ बनती है लोगतंतर का रखवाला बनती है वो समाजवादी पार्टी के नेता के सामने चाहें जैसे सवाल पुछे गए हूं क्या कोई नीजी सवाल पुछेगा जो आपको इरिटेट कर रहा हो उसके जवाब में आप पत्रकार के साथ मार्पिट करेंगे उसके उसके साथ गाल नहीं है जिसमें कि बीजेपी के नेता के या बड़े नेता के सामने पत्रकारों की पिटाई हो रही हो और अखलेस यादों के सामने ऐसा पहली बार नहीं हुआ है अखलेस यादों पहले भी पत्रकारों पर भढ़कते रहें और दलाल और ना जैने क्या-क्या बोलते रहें और ज्यादा गाली गलाउच करने और मार्क पिट करने के लिए आप अंदजा लगा ये पत्रकारों के संख्या वहाँ पे कितनी होगी 20-25 होगी और उनके सुरक्षा कर्मियों की और जो कारिकरता है उनके कितनी होगी सैक्डों में होगे दोनों मिला करके तो उस भीड में पत से भी एफिलियेशन हो सकता है उस विचारधारा का सपोर्ट वो कर सकते हैं लेकिन इस सब के पाउजू क्या पत्रकारों के पिटाई कराएंगे अपने सामने ये कैसा लोगता अंत्र ये कैसी पार्टी सवाल तो बनता आप देखते हैं कि यूपी पुलिस इसमें क्या एक् सन लेती है क्या अकलेस यादों से पूछताच करेगी इस पर नजर रहेगी तो आप रहे हैं बेखबर देखते रहे हैं इन खबर थैंक यू